पेंशन नियामक PFRDA के तहत दो प्रमुख पेंशन योजनाओं के तहत रेकों की संख्या साल नवेंबर में 22 प्रतिशत से अधिक बढ़ा कर 4.75 कडोड हो गई है PFRDA के दो प्रमुख पेंशन योजनाएं NPS और अटल पेंशन योजना है नमस्कार में रिया और आप देखें NBC24 अगर आपको भी 60 के बाद ठाट करने वाली संख्या में 22 पिसद की बढ़ोतरी हुई है आप भी ले सकते हैं ये प्लान जानिए क्या कुछ है इस प्लान में और कैसे करें इसके लिए जानिए पूरा मामला हम आपको बताएंगे इस वीडियो में पेंशन नियामाक PFRDA के तहत दो प्रमुक पेंशन योजनायों के तहत आशंग धारकों को संख्या इस साल नवेंबर में 22 प्रतिशत से अधिक बढ़ कर 4.75 कडोड हो गई है पेंशन कोश निवी यामक और विकास प्रधारिकरन ने कहा कि नवेंबर 2021 के अन तक राश्ट्रिय पेंशन प्रनाली मतलब की एन पीएस के तहत विभिन योजनायों का अश्धारकों की संख्या सलाना आधार पर 22.45 प्रतिशत बढ़ कर 4.75.87 लाग हो गई है नवेंबर 2020 में ये संख्या 368.62 लाग थी प्रतादे कि PFRDA के अनुसार 30 नवेंबर 2021 तक प्रभंदक के तहत कुल पेंशन संपती बढ़ कर 6.85.460 से भी अधिक कडोड रुपे पर पहुँच गई है सलाना आधार पर इसमें 29.13 प्रतिशत की बढ़ोतरी हो गई है PFRDA के आकडों के मुताबित राष्ट्रिय पेंशन प्रनाली NSP के केंद्र और राज सरकार के करमचारियों की श्रेनी में अशंगधारों की संख्या क्रमश 4.71 प्रतिशत से 9.74 प्रतिशत बढ़कर 22.44 लाग और 54.44 लाग हो गई है वहीं कॉर्परेट और NPS के सभी नागरिक शेत्र में अशंगधारों की संख्या 23.73 प्रतिशत से 33.81 प्रतिशत बढ़कर 13.19 लाग और 18.88 लाग पहुँच गई है NPS लाइट के तहत ग्राकों की संख्या हाला की 2.78 प्रतिशत घट कर 41.92 लाग हो गई है अटल पेंशन योजना के तहत आशंगधारों को संख्या आलोच ये महिने में 30.1 चे प्रतिशत बढ़कर 3.25 कडोड पहुँच गई है अब आपको बताते हैं कि कौन ले सकता है ये अटल पेंशन अटल पेंशन योजना का लाब 18-40 वर्ष की आयो के सभी भारतिय नागरिक उठा सकते है APY खाता रखने के लिए बैंक या डाग घर के एक बचत खाता होना चाहिए कोई भी APY ग्राहक जो 18 वर्ष का है को प्रती मा 42 रुपे से 210 रुपे का योगदान करना होगा आपको बताएं इससे उसका पेंशन खाता शुरू हो जाएगा जबकि राश्ट्य पेंशन योजना, रिटायर्मेंट योजना है जो पेंशन पेमेंट के अलावा निवेशक को रिटायर्मेंट पर एक मुष्ठ रकम का अतिरिक्द भुगदान किया जाता है खाताधारक की मृतियू की स्थिती में नामी कानूनी धारिका धन को निकाल सकते हैं अटल पेंशन ग्योजना को NPS के अत्रंग आती है वर्ष 2015 में शुर्यू की गई थी और इस सेग्राहकों को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली थी तो अगर आप भी 18 से 40 वर्ष के बीच में आते हैं तो इस मर जाकर अपलाई करें ऐसी तमाम गबरों के लिए देखते हैं NBC24 धन्यवाद